बोली धाना शेत्र में एक नाबालिक किशोरी के आपरण का मामला सामने आया है पिडित पिता ने बोली धाना पर रिपोर्ट सौप कर पताया कि उसकी 17 वर्षिय पुत्री 18 अप्रैल को गाउं की महिलाओं के साथ गाउं के ही समीप इदन के लिए लकडियां लेने गई थी शाम को सब महिलाएं गाउं में वापस लोट आई लेकिन उसकी पुत्री नहीं लोटी पिडित परिवार ने लापता किशोरी को तलाशनी की कोशिश की आसपास सरिष्टेदारों के यहां तलाश करने के बावजूद जब किशोरी नहीं मिली तो पिडित पिता ने बोली ध सब्सक्राइब के प्रयास शुरू कर दिये हैं प्रयास शुरू कर दिये हैं